तो हेलो भाई, तो कैसे आप लोग? बिल्कुल मस्त ना। तो फ्रेंड्स आज के क्लास में आप लोग जानने वाले हैं, देखिए एमटीएस एग्जाम हुआ है। एमटीएस के एग्जाम देने के बाद एकदम आप उतावला होंगे कि कटअप कितना जाएगा, मेरा इतना क्वेश्चन सही है, इतना नंबर बन रहा है, क्या मेरा सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा, क्या मेरा कटअप से नीचे नंबर आ जाएगा ऊपर जाएगा, क्या होगा कुछ पता ही नहीं चल रहा है। तो आज के क्लास में सभी चीज़ें डिस्कस होने वाले कि इतना कटअप जाएगा, अगर आपके इतना नंबर है तो आपका सिलेक्शन पक्का है, उठा के ले जाएंगे। क्लियर है ना? चलिए शुरू करते हैं, देर किस बात की। देखिए स्टेट वाइज कटअप जानेंगे कि किसकी कौन से स्टेट में कितना कटअप होगा। क्लियर है ना? तो चलिए पहले जानते हैं गाइज कि टोटल पोस्ट कितनी थी, टोटल जो वैकेंसी जो हमारा एमटीएस का एग्जाम होगा उसमें टोटल सीटों की संख्या कितनी है। तो समझे गए, एमटीएस का आपने फॉर्म भरा, एमटीएस के जो अप्लाई किए थे बच्चे उनका टोटल वैकेंसी कितना था ग्यारह हज़ार नौ सौ चौरानवे। टोटल सीट कितनी थी ग्यारह हज़ार नौ सौ चौरानवे, बोले थे अप्रॉक्स बारह हज़ार। टोटल सीटों की संख्या थी कितनी एमटीएस की बारह हज़ार। वहीं पर हवलदार के देख लेंगे तो हवलदार को सीटों की संख्या पाँच सौ उनतीस था, पाँच सौ उनतीस। अगर दोनों को मिलाओगे तो बारह हज़ार पाँच सौ तेईस सीटें बनती हैं, दोनों को मिलाओगे तो बारह हज़ार पाँच सौ तेईस सीटें बनती है। क्लियर है? इतना आपका वैकेंसी था। देखिए इसमें मेजर डिफरेंस है, क्या डिफरेंस है समझेंगे। जो बच्चा एमटीएस के लिए अप्लाई किया है वो सिर्फ पेपर देगा, कटअप आएगा, उसी पर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। बट इसमें क्या है, जो हवलदार वाला, हवलदार में तो कटअप निकलेगा ही, क्लियर है, वो सॉरी पेपर देगा ही, पेपर देने के बाद आपका क्या होगा, फिजिकल होगा, मेडिकल होगा, तब आपका सिलेक्शन होगा। क्लियर है ना? तो इसमें आप फिजिकल मेडिकल जोड़ लेंगे। क्लियर है? चलिए ये दोनों अब बातें आपको क्लियर हुई। अब समझते हैं गाइस सब्जेक्ट क्या था, जो आपने पेपर दिया तो सब्जेक्ट क्या था, कौन से क्वेश्चन कितने नंबर के पूछे गए थे, समझेंगे। देखिए इस पेपर को दो टाइप में बांटा गया था, session one section two. Session one session two में सेशन वन में कौन कौन सब्जेक्ट थे, मैथ और रीजनिंग। सेशन टू में थे जीके यानी जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश, ये दो हो गया सेशन टू सेशन टू, यानी टोटल सब्जेक्ट आपका चार था, इंग्लिश मैथ रीजनिंग और जीके। क्लियर है ना? ये चार सब्जेक्ट थे। तो सेशन वन में सिर्फ मैथ और रीजनिंग था। मैथ का टोटल 20 क्वेश्चन पूछे गए थे और रीजनिंग के भी 20 क्वेश्चन पूछा गया था। 20 क्वेश्चन मैथ का टोटल मार्क्स 60 और 20 क्वेश्चन रीजनिंग का टोटल मार्क्स 60, यानी टोटल आपका क्वेश्चन कितना बना 40 और टोटल मार्क्स आपका कितना बन गया गाइस 120, 120 यानी 40 क्वेश्चन 120 नंबर का है। अब 45 मिनट में सभी क्वेश्चन को सॉल्व करना है, है ना, 45 मिनट में क्वेश्चन को सॉल्व कर देना है। तो यहाँ से थोड़ा सा ध्यान दीजिए गाइज, ये आपका सेशन वन है। सेशन वन और सेशन टू में बहुत डिफरेंस है। क्या सम डिफरेंस है आगे जानेंगे। पहले सेशन टू को समझ लीजिए। सेशन टू में जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश पूछे गए थे, इसके क्वेश्चन जनरल अवेयरनेस के 25 क्वेश्चन और इंग्लिश के भी 25 क्वेश्चन, 75 मार्क्स का, ये भी 75 मार्क्स का। क्लियर है ना? यानी टोटल क्वेश्चन 50 और टोटल नंबर 150। इसके लिए भी टाइम मिला कितना गाइज आपको 45 मिनट। यानी एक क्वेश्चन कितने नंबर का पड़ रहा है, एक क्वेश्चन 3 नंबर का हो रहा है, एक क्वेश्चन 3 नंबर का। देखिए टोटल क्वेश्चन कितना हो गया 90, टोटल क्वेश्चन हो गया 90 और टोटल टाइम हो गया आपका 45 45 90, यानी एक क्वेश्चन का टाइम कितना मिलता है, एक ही मिनट मिलता है। क्लियर है ना?
और टोटल आपका नंबर कितना हो जाएगा 270, टोटल मार्क्स 270, यानी जो आपका एग्जाम हुआ है एमटीएस का वो 270 मार्क्स का हुआ है। अब जानने वाली पॉइंट है भाई, यही मेन पॉइंट है, कटअप कैसे होगा, कटअप कैसे निकलेगा, ये समझेंगे ध्यान से। एक और बात, इसमें निगेटिव मार्क भी है, निगेटिव मार्क इसमें समझेंगे। देखिए आपका सेशन वन जो है, सेशन वन इसमें आपका निगेटिव मार्क नहीं है, है ना। सेशन वन में आप कितना भी क्वेश्चन गलती कर दे कोई बात नहीं, निगेटिव मार्क नहीं है। लेकिन आपका जो सेशन टू है इसमें निगेटिव मार्क है। अगर आप एक क्वेश्चन गलत करते हो तो आपका सही वाला एक नंबर गायब, क्लियर है ना। तो निगेटिव मार्क इसमें है, तो ध्यान से आप टिक लगाए होंगे तो बढ़िया है, नहीं तो गया आपका सही वाला भी रॉन्ग हो जाएगा, क्लियर है ना। तो इसमें निगेटिव मार्क है, इसमें निगेटिव मार्क नहीं है। अब समझते हैं कटअप कैसे बनेगा, कटअप कैसे निकलेगा। तो कटअप आपका 270 पर नहीं बनेगा, कटअप सिर्फ और सिर्फ आपका 150 बनेगा, इस 150 पर, क्लियर है। यानी सेशन टू पर कटअप बनेगा, सेशन वन पर कटअप नहीं बनेगा, इस पर बनेगा, इस पर नहीं बनेगा। तो फिर सेशन वन क्यों एग्जाम हुआ, मतलब मैथ और रीजनिंग क्वेश्चन क्यों पूछेगा भाई जब इस पर कटअप ही नहीं बना, तो ये समझिएगा। देखिए अगर आपने मैथ और रीजनिंग का माने क्वेश्चन सही किया है तो समझेंगे इसमें क्या डिफरेंस है। मैथ और जो रीजनिंग है यानी सेशन वन में, इसमें आपको सिर्फ क्वालिफाई होना है, क्वालिफाई नेचर का है, है ना। कटअप बनेगा इस पर, कटअप किस पर बनेगा, इस पर, यानी डेढ़ सौ पर कटअप बनेगा। देखिए ये क्वालिफाई नेचर है, मतलब अगर आप इसमें क्वालिफाई होते तब भी आपका कटअप बनेगा, अगर इसमें क्वालिफाई नहीं होते तो इस पर कटअप नहीं बनेगा, क्लियर है ना। तो समझने वाली बात है कि कितना क्वेश्चन इसमें सही होगा कि ताकि मेरा क्वालिफाई हो जाए, क्लियर है, ताकि मैं क्वालिफाई हूँ तब तो कटअप बनेगा। अगर आप इसी में फेल हो जाओगे तो, तो कटअप कहाँ से बनेगा, क्लियर है ना, समझ रहे हो ना मेरे बातों को, तो क्लियर है। देखिए ये क्या है आपका क्वालिफाई नेचर है, क्वालिफाई नेचर है। तो आप कितना क्वेश्चन सही करेंगे सेक्शन वन में ये जानिएगा। देखिए जो जो जनरल कैटेगरी के रहेंगे, जो जनरल कैटेगरी के रहेंगे उसको तीस परसेंट, तीस परसेंट मार्क्स लाना होगा, यानी ओवरऑल आपको बारह क्वेश्चन सही करना पड़ेंगे, यानी चालीस क्वेश्चन में बारह क्वेश्चन आपको सही करना है, बारह क्वेश्चन यानी छत्तीस, यानी छत्तीस नंबर लाना है। एक क्वेश्चन तीन नंबर का पड़ेगा ना, एक क्वेश्चन तीन नंबर का, यानी टोटल मार्क्स आपको छत्तीस लाना होगा। जो जनरल कैटेगरी के रहेंगे यानी तीस परसेंट उसको मार्क्स लाना है, तभी आपका इसमें क्वालिफाई हो पाएगा, तो आप कटअप आपका बनेगा। क्लियर है, ये बातें समझ में आई। वहीं पर देखते हैं ओबीसी। देखिए ओबीसी को आपको पच्चीस परसेंट मार्क्स लाना होगा, यानी आपको क्वेश्चन कितने सही करने पड़ेंगे, दस क्वेश्चन, यानी तीस मार्क्स लाना होगा। तीस नंबर लाओगे तभी आपका सिलेक्शन इसमें आपका होगा, क्वालिफाई होगे। अगर इसमें क्वालिफाई तो कटअप नो, फेल हो गए, ऐसा ही। क्लियर है ना। इसमें फेल हो जाओगे तो कट ऑफ ही नहीं बनेंगे। फिर एससी और एसटी के देख लेते हैं, तो आपको बीस परसेंट मार्क्स लाना होगा एससी एसटी वालों को, यानी टोटल क्वेश्चन आठ सही करना है, यानी चौबीस मार्क्स लाना है।
तो 40 में 8 क्वेश्चन सही करेंगे कौन से भाई, एस टी एस सी वाले। और ओबीसी वाले कितने सही करेंगे, 10। और जनरल वाले कितने करेंगे आपका बारह, बारह क्वेश्चन सही करोगे। तो ये आपका क्या है भाई, क्वालिफाई नेचर है। इसमें क्वालिफाई हो गए तभी आपका कट ऑफ बनेगा, इसमें क्वालिफाई तो ये पेपर ही चेक नहीं होगा। क्लियर है ना, समझ गए। चलिए अब गाइस समझते हैं सेशन टू, यानी कट ऑफ कैसे बनेगा। कट ऑफ तो आपका निकलेगा डेढ़ सौ पर ही, कट ऑफ निकलेगा डेढ़ सौ पर ही, है ना, डेढ़ सौ पर। तो आप कितना नंबर लाओगे ताकि आपका कट ऑफ निकल जाए, है ना, स्टेट वाइज जानते हैं। तो एक ओवरऑल बता रहा हूँ मैं नंबर, क्लियर है, वो मतलब कितना कट ऑफ जाएगा। और स्टेट वाइज एक चार्ट लगा दूंगा मैं यहाँ पर, आप देख लीजिएगा, वो वीडियो के लास्ट में लगाऊंगा, पहले समझिए। आपका कट ऑफ किसका बनेगा, सेशन टू पर, जीके और इंग्लिश पर। टोटल क्वेश्चन 50 और टोटल मार्क्स डेढ़ सौ, पैंतालीस मिनट टाइम है, यानी डेढ़ सौ नंबर में से आप कितना नंबर लाओगे ताकि आपका सिलेक्शन हो जाए, तो समझेंगे। देखिए ये हरा कट ऑफ कितने पर, डेढ़ सौ पर बनेगा, क्लियर है ना। जो जनरल के हैं, जो जनरल के हैं उनको 115 से 120 मार्क्स लाना पड़ेगा, क्लियर है। 115 से 120 मार्क्स लाएगा वो बच्चा एकदम पक्का सिलेक्शन होगा, उसका सिलेक्शन कोई रोक नहीं छड़ रोक नहीं सकता, क्लियर है ना। एससी वाले भी नहीं रोकेंगे। वहीं पर आप ओबीसी के कैटेगरी के हैं, ओबीसी के हैं तो आपको मार्क्स लाना होगा 105 से 110, 105 से 110 लाओगे तो आपका सिलेक्शन पक्का है। वही आप एसटी एससी है तो आपको 100 मार्क्स लाना होगा, क्लियर है ना। 100 मार्क्स लाओगे तो आपका सिलेक्शन कोई रोक नहीं सकता। ये सभी जो हमने बताया है, ये जितना कटअप बताया, ये नंबर, ये सभी मतलब हाईलाइट कटअप है। जैसे समझिए मेरी बातों को, मतलब हाईएस्ट कटअप ऑफ स्टेट, सबसे हाईएस्ट कटअप हो जो होता है फ्रेंड्स, सबसे हाईएस्ट कटअप बिहार में जाता है, यूपी में जाता है, हरियाणा में जाता है, दिल्ली में जाता है। हम इसी के इसी के आधार पर ये कटअप बताया है ना। अगर इससे कोई इस मतलब इस स्टेट के अलावा कोई अदर स्टेट में है, दूसरे स्टेट में, तो इतना नंबर लाने कोई ज़रूरत नहीं है, क्लियर है ना, क्योंकि सबसे हाईएस्ट कटअप जाता है इस स्टेट पर। तो इसी के आधार पर हमने बताया है, अगर ये इतना बच्चा कोई नंबर लाएगा दूसरे स्टेट का भी होता है तो उसका सिलेक्शन तो पक्का ही पक्का है। नब्बे भी लाएगा कोई अगर ओबीसी का है और दूसरे स्टेट का है तो नब्बे मार्क्स लाएगा, उसका भी सिलेक्शन हो जाएगा, क्लियर है ना। ये जो है हमारा, ये सबसे हाईएस्ट इस पर कटअप जाता है इस स्टेट में, ये क्लियर है। तो इसी को ओवरऑल पर हमने ये बताया है, क्लियर है। स्टेट वाइज यहाँ पे कटअप दिखाई दे रहा होगा, आप यहाँ पे देख लेंगे जिस स्टेट को होंगे, क्लियर है ना। समझ गए हो मेरी बातों को, आशा है आपको सारी बातें समझ में आया हुआ, क्लियर है। डेढ़ सौ पर कटअप बनेगा। ये रहा स्टेट वाइज का, वो sorry state wise cut off chart आपके सामने दिखाई दे रहा होगा, ये ओवरऑल कटअप है, क्लियर है ना। अगर इतना नंबर लाते हो तो आपका सिलेक्शन पक्का है, कोई रोकेगा नहीं, क्लियर है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर।